में उद्धव ठाकरे ने कहा हमें भरोसा नहीं है देश के मुख्य न्यायाधीश के ऊपर।
बिल्कुल कहा, बिल्कुल कहा। नहीं नहीं सर, संजय संजय राउत यही कह रहे हैं कि आप एक तो इससे अलग हो जाएं मुख्य चंद्रचूड़ साहब हमारी सुनवाई से, और तीन साल तक आप हमको डेट दे रहे हो, पूरा कार्यकाल खत्म हो गया विधानसभा का। आप पश्चिम बंगाल की सुनवाई करोगे, महाराष्ट्र रेप केस की सुनवाई नहीं करोगे, केजरीवाल को आप बेल नहीं दोगे, केवल जेल दोगे उसको, ईवीएम पर आप क्लीन चिट दे दोगे। ये नहीं, उन्होंने बताया कि इलेक्टोरल बॉन्ड पर फैसला चंद्रचूड़ साहब का ही था
और चलते चुनाव में ठीक पहले।
सरकार के खिलाफ। क्या कहें सर?
दिल्ली दिल्ली सरकार को अधिकार किसने दिए थे सर?
विजय जी, विजय जी, विजय जी, विजय जी, विजय जी,
सीजीआई नहीं दिए थे।
हम लोग क्या कर रहे हैं कि सब चीज़ों को घालमेल कर रहे हैं, मुझे लगता है ऐसा।
ठीक है,
इसमें दो तीन बातें, एक तो ये आरोप लगाना कि प्रधानमंत्री CJI से मिल लिए तो अब सारे फैसलों पर असर हो जाएगा, तो प्रधानमंत्री का व्यक्तित्व या प्रधानमंत्री का फ़ोन या प्रधानमंत्री गोपनीय तरीके से मिल लें तो कोई चुपचाप करा सकते ना, इसमें कोई ऐसा तो है नहीं।
और चुपचाप करा लें।
मतलब मैं नहीं मानता कि प्रधानमंत्री चाहे तो नहीं करा सकते या करा सकते, मैं CJI पर आरोप नहीं लगा रहा, लेकिन यदि कराना हो ऐसा तो उसके लिए सार्वजनिक तौर पर जाने की जरूरत,
तो करा ठीक है। और प्रधानमंत्री को मतलब खुद भी बोलने की जरूरत नहीं,
खुद भी बोलने की ज़रूरत नहीं है, एक ऐसी बात है। कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब क्या है, हमारे यहाँ सी जो जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को एक जो थोड़ा सा बारीक रखा, अलग रखी गई है, उसका पर्पज यह है कि परसेप्शन में ये नहीं जाना चाहिए कि भाई सरकार या प्रधानमंत्री CJI पर कोई असर डाल रहे हैं। और ये जो चित्र आप दिखा रहे हैं मनमोहन सिंह का बालकृष्णन साहब के साथ, इसका मतलब अलग है और उसका मतलब अलग है।
कैसे?
प्रधानमंत्री और CJI बहुत सारे मौक़ों पर मिलते हैं, लेकिन वो कार्यक्रम सार्वजनिक होते हैं। सार्व प्रधानमंत्री तो CJI के साथ बहुत सारे बड़े फंक्शन, सुप्रीम कोर्ट के फंक्शंस में भी मिलते हैं, लॉ कमीशन के फंक्शंस में भी मिलते हैं, कई एड्रेसेस होते हैं जिसमें जुडिशरी पर काम होता है, तो सार्वजनिक तौर पर मिलने में आपत्ति नहीं है।
ओके, वो एक वो प्राइवेट फंक्शन है या सार्वजनिक?
ये मुझे जो बात है वो प्राइवेट फंक्शन है, तो प्राइवेट फंक्शन में प्रधानमंत्री को नहीं जाना चाहिए, ऐसा लोग मानते हैं।
ठीक है, ऑलराइट।
इसका कोई कानून नहीं है कि कोई फांसी लगा देंगे आप उसको, लेकिन ये एक हमारे यहाँ की व्यवस्था की भी ऐसा नहीं करना चाहिए जिससे एक भाव, हाँ, तो ये उससे ये भाव लोगों में ना आए, परसेप्शन ना आए कि भाई प्रधानमंत्री जी का असर जो है CJI पर हो सकता है, समझ रहे हैं?
बिल्कुल निजी घर पर कार्यक्रम है पूजा का, उसमें नहीं,
ये इसका मतलब है। ये बात हमने जोड़ी है या किसी ने जोड़ी है मुझे नहीं पता कि गणेश उत्सव पर ganesh puja करने के लिए ये एक अलग ट्विस्ट है, मैं नहीं समझता कि इसको लेकर आपत्ति है।
वो तो सब अपनी अपनी उसमें राजनीति खेल रहे हैं ना।
हाँ, तो वही कह रहा हूँ, अपना अपना ट्विस्ट है कि ganesh puja के लिए गए इसलिए आपत्ति है। आप इसी को ट्विस्ट देकर गणेश जी को प्रधानमंत्री जी के लिए पॉजिटिव कर सकते हैं, क्योंकि जब आप ये कह रहे हैं कि वहाँ मनमोहन सिंह की जो फोटो हम दिखा रहे हैं इफ्तार की, तो वो सार्वजनिक कार्यक्रम है, सार्वजनिक कार्यक्रम प्रधानमंत्री वाजपेयी भी गए।
हम्म, अरे चलिए, पब्लिक फंक्शन है, पब्लिक, ये प्राइवेट प्राइवेट फंक्शन है, घर में पूजा थी, आप बुलाया होगा ना, बुलाया होगा तभी गए वो ना, खुद ही तो खुद तो नहीं गए।
हाँ, मे, मे, घर में पूजा थी, मेरे ख्याल से मोटी आपत्ति, बिना बुलाए तो गए नहीं होंगे ना। हाँ, तो ये दोनों के लिए आप सवाल है, CJI के लिए भी प्रधान सवाल उचित है कि ये मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री को और CJI दोनों को इस तरह के परसेप्शन से बचना चाहिए कि भाई दोनों लोग एक निजी फंक्शन में सामने आ रहे हैं, लेकिन इसका कोई फर्क पड़ रहा हो चुनाव फैसलों पर, ऐसा मैं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं लगता, क्योंकि फैसलों पर असर पड़ना होगा तो उसके लिए मुलाकातों की ज़रूरत नहीं हो।
हाँ, आप मानते हैं कि ये सवाल उचित है? और आप, आप ये भी आप नहीं मानते। भाई चंद्रचूड़ साहब जब चीफ जस्टिस बने थे उस वक्त तो उनको मतलब ये ऐसा ये ये छपता था जैसे डार्लिंग ऑफ द लिबरल्स, मैं नहीं कह रहा, तो अचानक से कैसे बदल जाता है?
और चंद्रचूड़ साहब ने बहुत सारे फैसले दिए हैं। नहीं
एक फैसला हक में आया तो बड़े अच्छे हैं, और एक
नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि फैसले का इस पर कोई असर पड़ेगा ऐसा मुझे नहीं लगता।
हम्म, आप लोग फिर गलत जा रहे हैं।
फैसले पर असर पड़ने की बात है ना,
ये सवाल ठीक हो सकता है, ये भी सवाल ठीक हो सकता है कि ऐसे परसेप्शन न दिखे। और जो विजय जी ने कहा, मैं उसको कई बार दोहराता हूं कि जो जिस उद्योगपति से पैसा लेता है उसकी दुकान पर जाकर नहीं बैठता है।
हम्म
आमतौर पे यही होता है। कहा जाता है कि इंदिरा जी को जहां से चंदा आता था उनके संबंध कभी सामने नहीं, एक ही धीरू भाई के साथ फोटो है, कभी फोटो नहीं उनकी आती थी। राजीव गांधी की फोटो नहीं आती, राहुल गांधी किसी उद्योगपति के साथ नहीं थी।
नहीं, उनका बता रहे, वो कह रहे हैं वो
नहीं, मैं वही आगे आ रहा हूं,
मैं
मनमोहन सिंह
ये समझिए
परसेप्शन की बात कर रहा हूँ।
वाला फंक्शन पब्लिक फंक्शन था, ये प्राइवेट घर में जाकर के मिलना है।
ना ना ना, पहली बात तो ये इस पे सहमत नहीं हूं मैं।
हम्म
नहीं, सारी आपत्ति इसी पर है, पर्सनल किसी नहीं, सीजेआई और प्रधानमंत्री में बहुत फर्क होता है, किसी नहीं होते।
किसी के घर में गणेशोत्सव, मैं वही कह रहा हूं, गणेशोत्सव जो है वो निजी नहीं होता है, वो निजी नहीं होता है। गणेशोत्सव अपने घर में डेढ़ दिन, ढाई दिन, साढ़े तीन दिन, सात दिन, नौ दिन, ये अलग अलग गणेश, जो गणेशोत्सव मनाने वाले लोग हैं वो प्रतिमा लेके आते हैं, जिसकी जितनी आस्था श्रद्धा उतने दिन रखते हैं।
देखिए दोनों लोग है ना, किसी नहीं होते।
और वो चाहते हैं कि हर व्यक्ति जो उनका जानने वाला है उनके घर भी आए। वो मानते हैं कि गणेश जी की प्रतिमा के साथ जो ganesh puja करने के लिए भक्त आ रहा है वो भी अपने साथ कुछ लेकर आता है, समृद्धि संपन्नता लेता है, शुभता लेकर आता है। अब उसके आगे की बात, ये दूसरा मसला है। ये उस गिरोह का चंद्रचूड़ के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश है। फ्रॉम द डे वन इस गिरोह ने लगातार ये कोशिश की कि किसी भी तरह से न्यायपालिका निष्पक्ष नहीं हो सके, उसके ऊपर ये दबाव बना रहे कि उसको जो भी फैसला देना है वो मोदी सरकार के खिलाफ देना है या भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ देना है या जिसको आप कहते हैं कि राइट विंग कहते हैं उसके खिलाफ देना है, ये वो कोशिश है।
अच्छा चलें ठीक ठीक है। अच्छा चलें एक ब्रेक लेना पड़ेगा सर।
देखिए इसमें एक लाइन जोड़ दूं मैं, एक लाइन जोड़ दूं कि अभी हमारे जो पूर्व चीफ जस्टिस थे सीजेआई रंजन गोगोई साहब, वो रिटायर होने के बाद उनको नॉमिनेट राज्यसभा भेजा गया, इस पर भी सवाल खड़े हुए।
हाँ सर बहुत शॉर्ट में प्लीज। राज्यसभा गए, बहुत सवाल खड़े हुए, बिल्कुल ठीक है सवाल और होने चाहिए खबर यही और,
ये सवाल इसी तरह से खड़े होते हैं, समझे, ये है। और ये परसेप्शन पे बहुत महत्वपूर्ण चीज है,
हाँ लेकिन फिर आज लोगों ने निकाल के दिखा दिया कि कैसे अब तब तो अट्ठारह के अट्ठारह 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 जज ट्रांसफर होते थे जिन्होंने इंदिरा गांधी के खिलाफ आवाज उठाई थी, या जैसे सुपरसीड किए गए थे चीफ जस्टिस की पोस्ट के लिए, सब हुई,
तो उस पर तो बहुत आलोचना हुई है। इसमें तो उस समय क्या चुप रहा था क्या कोई आलोचना?
बिल्कुल ठीक।
उस दिन भी हम चर्चा कर रहे थे जब इमरजेंसी में सीजेआई की बात हुई थी, तो मैंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने तो बहुत गलत तरीके से बिहेव किया था इमरजेंसी के वक्त।